ओम सिरी गने सायनम दोस्तू एश्ट्रो समाधान यूट्योब चैनल में आपका हारदिक स्वागत हैं दोस्तू आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं साथ नवंबर सौंबार के रासी फल के बारे में कीह दिन मीन रासी वालों के लिए कैसा रहने वाला हैं किन किन चीजों से इनको फायदा होगा इनकी लफ लाइफ कैसी रहेगी करीयर कैसा रहेगा बिजनिश और विया पार कैसा रहेगा और स्वास्थ की महत्पपौन जानकरी हम आपको देंगे और इस वीडियो के अंत में हम आपको एक उपाई भी बताएंगे जिससे आप अपने आज के दिन को रिवी अच्छा और बहतर बना सकें दोस्तो आगे वीडियो सुरू करने से पहले मेरी आप लोगों से रिक्वेस्ट है अगर आप हमारे इस चैनल पर नए हैं तो चैनल लोग सब्सक्राइब करें साथ में नोटिफिकेशन बेल को भी दबाएं जिससे समय समय पर आप लोगों तक हमारी ने ने वीडियो पहुंच सके चलिए दोस्तो बात करते हैं कैसा रहेगा मीन रासी वालों के लिए सौंबार का दिन सबसे पहले बात करते हैं कि आपके लिए आज पॉजिटिव रहने वाला हैं दोस्तो आज किसी कार्रे को लेकर अच्छी सफलता प्राप्त होने की संभवना पाई जाती है यदि आप किसी तरह की कार्रे योजनाओं को विस्तार करने की कुशिस करते हैं या किसी नए कार्रे का सुबारम करना चाते हैं तो उसमें आपको अच्छी सफलता प्राप्त हो सकती है दोस्तो साथी साथ भूमी भवन वाहन आदी के खरीदने के भी आज अच्छे योग बन रहे हैं वेग्यानिक दश्टिकोर्ण और उन्नत सोच आपको आगे बढ़ाने में साहिता प्रदान करेगी बड़े वजरुगों का इशने और आशिरवाद आप पर बना रहेगा दोस्तो साथी साथ जिस समाचार को प्राप्त करनी के लिए आप काफी समय से प्रियास कर रहे थें आज उसमें आपको सफलतावस्चे मिलेगी सिर्फ अपने कारे को योजना बद तरीके से करने की आपको आवश्च रकता है नोकरी के लिए दी गई प्रतियोगी परिक्ष दोस्तकों को पढ़ने में भी समय निश्चित होगा साथी किसी आध्यात्मिक और प्रतिष्ट व्यक्ति का भी आज आपको आसिरवाद वे मार्ग दरसन प्राप्त होगा आज सामाजिक वे राजनेतिक गति विदियों से थोड़ी दूरी बना कर रखें इसमें समय वर्थ ह ओने के अलावा और कुछ प्राप्त आपको नहीं होने वाला दिल की अपेक्षा दिमाग से आप निर्ण लें दोस्तों साथी साथ आपका स्वभी मान किसी भी परिस्तिती में हिम्मत वे साहस नहीं छोड़ने देता यही आपकी सबसे बड़ी संपत्ती है संतान की शिक्ष लोगों का मार्ग दर्सन आपको और अधिक मजबूत बनाएगा जिससे आपको उचित परिणाम हांसिल होंगे और आपका मन बहुती प्रसन रहेगा दोस्तों बात कर लेते हैं आज आपके लिए क्या नेगेटिव हो सकता है दोस्तों गलत बात का प्रतिकार करने से एक आर लोग आपके विपक्ष में आएंगे आपको हर काम बड़ी संजितगी और गंबिरता से करना चाहिए थोड़ी सी भी लापरवाई के परिणाम घातक हो सकते हैं किसी रिष्टिदार के स्वास्थ को लेकर भी आज टेंसन रहेगी विध्यारती हास परियास वे मनोरंजर राजिकी एमामलों के कारों में बहुती आपको साफधानी बरतनी की आप सकता है साथी साथ कोई नया निवेस करने से पहले आप अच्छी तरे से जांच पड़तार कर ले इस समय आर्थिक इस्तिती कुछ मंद रह सकती है घर के बड़े बुजर्गों वे वरिष्ट सदस्य के स्वास्थ का भी आपको विशेश रूप से ध्यान रखनी की आवश्शकता है अजनवी वे परिष्ट लोगों से वहवार में लेंदेन में साफधानी बरतने की आपको आवश्शकता है खर्चों पर भी आप नियंतर रखें इससे आपकी आर्थिक ववस्ता में काफी आएगा साती सात घर के लोगों के बीच किसी हलकी फुलकी नोक जोंक वे मतबेद की इस्तिती उत्पन हो सकती हैं किसी रिष्टिदार्च संबंदित कोई आप प्रिय समचार आपको विचलित कर सकता है इसलिए आपको धहरें और सैयम बना कर रखना अतियावशक हैं दोस् लोग अभी तक सिंगल हैं उनके जीवन में कोई प्यारा साथी दस तक दे सकता है अपने प्रेम जीवन को गहराई देने का और एक दूसरे को समझने का आज दिन हैं जीवन साथी वे परिवार जनों का सहयोग आपके आत्म वल वे आत्म विश्वास को बना कर रखेगा और आप तनाव मुक्त होकर अपने काम पर ध्यान दे पाएंगे दामपत्य संबंदों में मधूरता बनी रहेगी परिवार आपकी प्राथिमिक्ता पर रहेगा जीवन साथी आपकी परिस्तितियों में पूरी तरे से सहयोग देगा साथी माता पिता वे घर के बड़े बजुर लुगों का आशिरवाद वे इसने आपके आत्म विश्वास को बना कर रखेगा जिहां दोस्तों परिवार में आज सांती का वाता वरन रहेगा संतान की सहबत वे अध्यन से संबंदित जानकरी अवस्य लेते रहें किसी पुराने मित्र के मिलने से हर दिक खुसियां आपक का वे वेसाय केरियर कैसा रहने वाला हैं दोस्तों आज आस्मिक धनलाब के प्रबल योग बन रहे हैं प्रतिस प्रदाओं पर आज आप विजय पराप्त करेंगे नए कार्रे सुरू करने के लिए समय आपके लिए बहुती अच्छा रहेगा साती सात कारे छित्र में भी का काफी हद तक आपको इसके सकारात्मक प्रिणाम हासिर होंगे तथा कारोबार के विस्तार संबंदित नई योजनाएं भी बनेंगी तो आपके लिए अवस्ते ही लाबदाइक साबित होंगी विवसाय में नेने प्रियोगों पर अमल करना आपके लिए आवश्चक है क्योंकि वर्तवान इस्थिती के कारण कारों के नीती में परिवर्तन जरूरी है अगर आप शेयर्स भूमी आदी में निवेस करने का प्रोग्राम बना रहे हैं तो आप इसमें निवेस कर सकते हैं यह समय आपके काफी अनुकूल है जो की आगे चलकर आपके लिए बहुती लाबदाइक साबित होगा दोस्तो बात कर लेते हैं आज आपका स्वास्त कैसा रहने वाला हैं दोस्तो आज आप अपने सेहत की छमताओं को बनाए रखते हुए अपने समी कामों को पूरी सारा रिक छमता के साथ करने में सफल हो सकेंगे जै दोस्तो आज आपका स्वास्त बहुती अच्छा रहेगा आज आप अपने आपको तनाव मुक्त और काफी उड़ जावान महसूस करेंगे साथी साथ दोस्तो अपने स्वास्त को और भी अच्छा रखने के लिए आप रोजाना योग करें, वयाम करें, स्वास्त रहें दोस्तो बात कर लेते हैं, आज आपके लिए विशे शुपाय क्या है दोस्तो आज आप इश्नान आदिशे निर्वत्र होने के बाद अपने श्रद्धा के नुशार, अपने सामर्थ के नुशार किसी जरुत मंद को कुछ न कुछ अनका दान आप भगवान भुलेनात का इसमरान करते हुए अवश्य करें, या दोस्तो ऐसा करने मातर से ही भगवान भुलेनात बहुत जल्द प्रशन होकर आपके समस्त कष्टों को दूर करेंगे जो भी आपके जीवन में परिशानिया चल रही है समस्त परिशनियों कांत करेंगे और आपको जल्द ही सुबो फलो के प्राप्ती होंगी और आपके सभी कार्रें बहुत यासानी से भगवान भुलेनात के आशिरवाद से बनते चले जाएंगे दोस्तो भगवान भुलेनात का शिरवाद आपको प्राप्त हो सच्ची दिल से कमेंट स्बोक्ष में जै भुलेनात तवस्चे लिखें और वीडियो को लाइक करना ना भूलें धन्यवाद